नमस्कार दोस्तों, GKArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। मिशन TGT परीक्षा 2021 इतिहास और चैप्टर का नाम है शाहजहां और प्रैक्टिस सेट चौहत्तर है। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, इससे पिछले अगर आप लोगों को प्रैक्टिस सेट तिहत्तर तक देखना है वीडियो तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ है हमारे चैनल पर जिसका नाम है uptgt इतिहास के नाम से, तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, तो उसको भी आप लोग देखना चाहें तो देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है इसमें, किसके काल में प्रसिद्ध मयूर सिंहासन निर्मित हुआ था? इसमें ये पूछा जा रहा है किसके काल में जो मयूर सिंहासन निर्मित हुआ था, तो ये हुआ था शाहजहां के काल में मयूर सिंहासन। इसको जो है तख्त ए ताउस के नाम से भी जाना जाता है और अरबी भाषा में अगर देखा जाए तो मोर को ताउस कहते हैं, यानी मोर से बना है, मोर की आकृति बना हुआ ये सिंहासन था। क्वेश्चन नंबर दो है, किस मुगल बादशाह ने निष्फल मध्य एशियाई नीति पर खजाने का एक बड़ा भाग व्यय किया था? तो वो था शाहजहां ने। आंसर हो जाएगा डी, शाहजहां ने। क्वेश्चन नंबर तीन है, किसके शासनकाल को स्थापत्य का स्वर्ण काल कहा जाता है? स्थापत्य का स्वर्ण काल, तो वो काल है किसका? शाहजहां का। स्थापत्य का स्वर्ण काल से मतलब है यहाँ पर जो है शाहजहां की जो है सबसे बड़ी जो इमारत निर्मित कराया था वो ताजमहल था आगरा में। इसके अलावा जामा मस्जिद आगरा में मोती मस्जिद भी निर्माण करवाया था। यानी कुल मिलाकर इसका जो का शासनकाल था स्थापत्य कला के लिए प्रसिद्ध था, इसलिए इसको जो है स्थापत्य का स्वर्ण काल कहा जाता है, खासकर ताजमहल के परिप्रेक्ष्य में। क्वेश्चन नंबर चार है, दिल्ली के लाल किले का निर्माण किसने करवाया? तो दिल्ली के लाल किले का निर्माण करवाया था शाहजहां ने। आंसर हो जाएगा सी इसमें, शाहजहां ने। क्वेश्चन नंबर पाँच है, शाहजहां ने किस संगीतज्ञ को गुण समुद्र की पदवी प्रदान की? गुण समुद्र की।
इसमें आंसर हो जाएगा डी, लाल खां को। तो शाहजहां ने लाल खां को गुण समुद्र की जो है उपाधि प्रदान की थी। क्वेश्चन नंबर छः है, खाने जहां लोदी का विद्रोह किस मुगल शासक के समय हुआ था? खाने जहां लोदी का विद्रोह जो है किस मुगल शासक के समय हुआ था? तो ये मुगल शासक थे जिनका नाम था शाहजहां। क्वेश्चन नंबर सात है, वह कौन प्रथम मुगल शासक था जिसने अकाल के समय किसी प्रकार की सुविधा की व्यवस्था की? तो मुगलों में ये प्रथम ऐसा शासक था जिसने अकाल के समय किसी प्रकार की सुविधा की व्यवस्था की थी, तो वो था शाहजहां। आंसर हो जाएगा सी, शाहजहां। तो शाहजहां के शासनकाल में जो है दक्कन एवं गुजरात में यानी कि 1630 और 32 ईस्वी के करीब जो है भीषण अकाल पड़ा था और उस अकाल में जो है लाखों लोगों की मृत्यु भी हो गई थी। और अकाल से पीड़ित जो लोग थे उनकी सहायता प्रदान करने के लिए शाहजहां ने जो है उस समय अनेक प्रकार की जो है सुविधाएँ प्रदान की और इस प्रकार ये मुगल शासक, मुगल वंश का या मुगल साम्राज्य का पहला शासक था ये, जो अकाल के समय अनेक प्रकार की सुविधा उपलब्ध कराया था। क्वेश्चन नंबर आठ है, शाहजहां ने किस संगीतज्ञ को गुण समुद्र की पदवी प्रदान की थी? तो ये की थी किसको? लाल खां को। दो बार क्वेश्चन ये रिपीट हो गया है। क्वेश्चन नंबर नौ है, किसके विरुद्ध शाहजहां ने करतारपुर का युद्ध लड़ा? किसके विरुद्ध जो है शाहजहां ने करतारपुर का युद्ध लड़ा था? तो ये विरुद्ध था गुरु गोविंद सिंह के विरुद्ध। आंसर इसमें सी हो जाएगा, गुरु गोविंद सिंह के विरुद्ध। क्वेश्चन नंबर दस है, निम्नलिखित में से कौन पानीपत के किसी युद्ध से संबंध नहीं है? तो पानीपत के युद्ध से कौन सा संबंध नहीं, तो ये होगा उन्नीस सोलह सौ बयालीस ईस्वी। इसके बाद देखेंगे तो पंद्रह सौ छब्बीस में पानीपत का प्रथम, पंद्रह सौ छप्पन में द्वितीय और पंद्रह सौ सत्रह सौ इकसठ में तृतीय पानीपत का युद्ध हुआ था, लेकिन सोलह सौ बयालीस जो है इससे संबंधित नहीं है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, निम्नलिखित में से किस मुगल बादशाह ने सिजदा रिवाज को समाप्त किया था? सिजदा रिवाज को, तो ये रिवाज समाप्त किया था शाहजहां ने। शाहजहां का चैप्टर चल रहा है तो शाहजहां ही आंसर होगा इसमें, ज़्यादातर देखे भी होंगे क्वेश्चन में, आंसर इसका शाहजहां भी आ रहा है।
तो सिजदा ये इसका रिवाज समाप्त किया था शाहजहां ने। अगर पूछता है कि सिजदा का प्रारंभ किस शासक ने किया था, तो ये प्रारंभ कराया था, ये दिल्ली सल्तनत का शासक था बलबन ने। तो बलबन ने जो सिजदा प्रारंभ कराया था और इसको मुगल शासक ये शाहजहां ने इसको समाप्त किया गया था। ये ईरानी दरबार का रिवाज था और सिजदा प्रथा का अंत कर दिया गया, इस प्रथा को भी खत्म कर दिया गया। सिजदा का मतलब जमीन पर लेट कर जो है राजा के पैर को चूमना होता था, ये प्रथा थी जो ईरान से लाई गई थी, बलबन के शासनकाल में प्रारंभ किया था और इसी को समाप्त किया था शाहजहां ने। क्वेश्चन नंबर बारह है, निम्नलिखित विदेशी यात्रियों में से कौन मुगल साम्राज्य में नहीं आया? विदेशी यात्री में से कौन है जो मुगल साम्राज्य में नहीं आया, ये पूछ रहा है इसमें। तो वो था डोमिंगो पेस। आंसर हो जाएगा डी इसमें, डोमिंगो पेस। तो डोमिंगो पेस या इसी को डोमिंगो पायस कहा जाता है। तो ये आया था जो है विजयनगर के एक शासक थे जिनका नाम था कृष्णदेव राय। तो कृष्णदेव राय के शासनकाल में आए थे। इसके अलावा वर्नियर, ट्रेवनियर और टॉमस रो, ये सब जो है मुगल साम्राज्य से संबंधित हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह है, ईरान के शाह और मुगल शासकों के बीच झगड़े की जड़ क्या थी? तो झगड़े की जड़ पूछा जा रहा है इसमें, तो झगड़े का जड़ था कंधार। आंसर हो जाएगा बी इसमें, कंधार। क्योंकि कंधार को अपने हाथों में रखना जो है मुगल शासक तथा ईरान के शाह के लिए प्रतिष्ठा का विषय बना हुआ था। तो झगड़े का जड़ था कंधार। क्वेश्चन नंबर चौदह है, मुमताज महल का असली नाम है। तो मुमताज महल का असली नाम क्या है? अर्जुमंद बानो बेगम। आंसर ए होगा इसमें, अर्जुमंद बानो बेगम। ये जो है आसफ खां की पुत्री थी अर्जुमंद बानो बेगम, शाहजहां के साथ विवाह हुआ था इसका। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, बनारस एवं इलाहाबाद के तीर्थ यात्रा कर की समाप्ति के लिए किसने मुगल बादशाह के सामने बनारस के पंडितों का नेतृत्व किया था? तो बनारस के पंडितों का नेतृत्व किया था कविंद्राचार्य ने। आंसर इसमें सी होगा, कविंद्राचार्य ने। क्वेश्चन नंबर सोलह है, कंधार के निकल जाने से मुगल साम्राज्य को एक बड़ा धक्का पहुंचा। क्या धक्का पहुंचा? इसमें आंसर होगा डी, सामरिक महत्व के केंद्र के दृष्टिकोण से।
क्वेश्चन नंबर सत्रह है, शाहजहां के बल्ख अभियान का उद्देश्य था। तो शाहजहां के बल्ख अभियान का उद्देश्य क्या था? तो इसका मेन उद्देश्य था काबुल की सीमा से सटे बल्ख और बख्श खां में एक मित्र शासक को लाना। ए आंसर होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर अठारह है, निम्न में से कौन शाहजहां के शासनकाल का राजकवि था? तो शाहजहां के शासनकाल के राजकवि का नाम था कलीम। आंसर होगा ए इसमें कलीम। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, हिंदू तथा ईरानी वास्तुकला का सर्वप्रथम समन्वय हमें देखने को मिलता है। तो ये किसमें मिलता है? तो ये मिलता है ताजमहल में। यानी ताजमहल की जो आकृति है या समन्वय या मिश्रण, उसकी बनावटी जो है हिंदू और ईरानी दोनों की कलाओं का उसमें उल्लेख किया गया है। क्वेश्चन नंबर बीस है, दिल्ली की प्रसिद्ध जामा मस्जिद का निर्माण किसने कराया? तो दिल्ली की प्रसिद्ध जो जामा मस्जिद थी उसका निर्माण किसने कराया था? शाहजहां ने। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, निम्नलिखित में से किसने साम्राज्य की राजधानी आगरा से दिल्ली स्थानांतरित की थी? साम्राज्य की राजधानी जो पहले आगरा थी, आगरा से दिल्ली स्थानांतरित की थी, तो उस साम्राज्य का नाम क्या था? तो उसका नाम था शाहजहां। आंसर होगा सी, शाहजहां। क्वेश्चन नंबर बाईस है, उपनिषदों का फारसी में अनुवाद किस मुगल सम्राट के शासनकाल में हुआ? तो ये हुआ था उपनिषदों का फारसी अनुवाद शाहजहां के शासन काल में। क्वेश्चन नंबर तेईस है, सीरी अकबर, सीरे अकबर के लेखक थे। तो सीरे अकबर के लेखक कौन थे? इसके लेखक थे दारा शिकोह। आंसर हो जाएगा B, Dara Shikoh. Question number चौबीस है, इनमें से किसे शाहजहां ने शाह बुलंद इकबाल की पदवी दी थी? शाह बुलंद इकबाल की पदवी शाहजहां ने किसे दी थी? तो ये दी थी किसे? दारा शिकोह को। आंसर हो जाएगा ए, दारा शिकोह। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है और अंतिम क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस इतिहासकार ने शाहजहां के शासनकाल को मुगल काल का स्वर्ण युग कहा है? तो शाहजहां के शासनकाल को जो है मुगल काल का स्वर्ण युग कहा है, तो वे थे ए एल श्रीवास्तव। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं अगले वीडियो में।